नमस्कार, Yoga My Life पर आप सबका स्वागत है। मेरा नाम आचार्य हरीश है और आज का टॉपिक है कि रात भर नींद नहीं आती, क्या करें, क्या उसकी वजह है रात भर नींद ना आने की और क्या उसका निवारण हो सकता है। हमें ना अपने बायोलॉजिकल फंक्शंस को भी समझना होगा। योगा पे तो हम बात कर ही रहे हैं और बायोलॉजिकल फंक्शंस को समझना बेहद ज़रूरी है। बायोलॉजिकल फंक्शंस कौन से हैं? ख़ास तौर पे हमारे हार्मोन्स, जो हमारे न्यूरोट्रांसमीटर उनको बोलता है, केमिकल मैसेंजर। एक हमारे शरीर के, हमारे मस्तिष्क में तीन ग्लैंड्स होती हैं, एक हाइपोथैलेमस, दूसरी पीनल ग्लैंड और तीसरी पिट्यूटरी ग्लैंड। इन सभी ग्लैंड्स का, जो कि एंडोक्राइन सिस्टम से संबंध रखती हैं, अगर बायोलॉजिकल मेडिकल टर्म्स की बात करूँ तो इन सभी ग्लैंड्स का पर्पज़ है कि हार्मोन्स रिलीज़ करना, और ये सभी ग्लैंड्स हार्मोन्स जो हैं वो हमारे ब्लड के अंदर रिलीज़ करती हैं। pineal gland की अगर मैं बात करूं, जिसे थर्ड आई भी बोला जाता है, ये ग्लैंड एक हार्मोन बनाती है जिसको बोलते हैं melatonin. अब ये melatonin नाम का जो हार्मोन है ये सारा दिन नहीं बनाती है। इतना ब्यूटीफुल फंक्शन है हमारे शरीर का कि बहुत कुछ जो है सूर्य से जुड़ा हुआ है, बहुत कुछ चंद्रमा से जुड़ा हुआ है, और जैसे हम किसी अलग माहौल में आते हैं तो भी हमारे दिमाग के अंदर हार्मोन्स जो का जो सिक्रीशन है हमारी ग्लैंड बदल देती है। उदाहरण के लिए अब मैं यहाँ पे हरे भरे वातावरण में आया खड़ा हूँ तो एक एक अजीब प्रकार की जो शांति है, चारों ओर पक्षियों की आवाज़ें भी आप सुन रहे हैं, तो ये एक बड़ी ही रिलैक्सिंग जो मैकेनिज्म है मेरे माइंड का इस वक्त बना हुआ है। कोई भी अगर यहाँ पे आएगा उसका दिमाग शांत हो जाएगा यहाँ पे आके, यानी कि ये माहौल भी जो है ये भी एक तरीके के मेरे अंदर शांति पैदा करने के लिए उत्तरदायी है, मेरी सपोर्ट कर रहा है। जब अंधेरा होता है तो हमारी जो biological clock है हमारे शरीर के अंदर, वो अंधेरा होते ही अपना काम शुरू कर देती है। अंधेरा उसे पता कैसे चलता है? हमारी आंखों से अंदर जो रोशनी जा रही है, इस जाने वाली रोशनी की जब इंटेंसिटी कम हो जाती है तो हमारे शरीर की जो biological clock है उसको पता चल जाता है कि भाई बाहर अंधेरा हो चुका है, तो अब आप अपना काम शुरू कर दो।
अब अगर बाहर अंधेरा नहीं हो, रोशनी ही रहे, तो जो ये biological clock है गड़बड़ हो जाएगा, इसके अंदर प्रॉब्लम पैदा हो जाएगी। melatonin जो है रिलीज़ नहीं होगा, melatonin रिलीज़ नहीं होगा तो वो हमें जो हमारा स्लीप साइकिल है उसमें जाने के लिए सपोर्ट नहीं करेगा। हो क्या रहा है, कई तरह की गड़बड़ है। एक तो खान पान को लेके गड़बड़ है, खान पान के टाइमिंग को लेके भी गड़बड़ है। जो हम टाइम चेंज कर देते हैं खाने का, कभी अगर लंच लेट कर लिया, कभी डिनर लेट कर लिया, जल्दी कर लिया, इन सब चीज़ों से खाली लेट और जल्दी करने से भी हमारी जो biological clock है वो अफेक्ट होती है, केवल जल्दी और लेट करने से। टाइमिंग बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात, melatonin वो रिलीज़ कब करेगी? अंधेरे में। और हम क्या करते हैं रात को, क्योंकि मोबाइल हमारे पास है, टीवी की स्क्रीन है, लैपटॉप की स्क्रीन है, ये सब स्क्रीन हमारे पास है। हम क्या करते हैं, हम इन स्क्रीन को देखते हुए सोते हैं, इन स्क्रीन को बिल्कुल देखते हुए सोते हैं। उससे क्या होता है कि रोशनी जो है हमारे दिमाग के अंदर, हमारी आँखों के अंदर घुसती चली जाती है, और रोशनी हमारे दिमाग के अंदर, हमारी आँखों के अंदर घुसती चली जाती है, तो उससे क्या होता है, उससे जो बॉडी क्लॉक है उसके पास इंफॉर्मेशन नहीं जाएगी। melatonin जो है वो क्या होगा, रिलीज़ होने की इन्फॉर्मेशन नहीं जाएगी। melatonin अगर रिलीज़ नहीं होगा तो क्या होगा कि स्लीप में गड़बड़ पैदा हो जाएगी। इसलिए हम सोचते हैं कि भाई सब कुछ सही है, पता नहीं रात को नींद क्यों नहीं आती, और जब नींद नहीं आएगी तो पूरा का पूरा सिस्टम बिगड़ जाएगा, हार्मोनल सिस्टम बिगड़ जाएगा और बॉडी के अंदर बहुत सारी विसंगतियाँ पैदा होनी शुरू हो जाएंगी। तो इसलिए बेहद ज़रूरी है इस बात को समझना, खान पान को समझना बहुत ज़रूरी है। खान पान हमारे नींद का जो पैटर्न है, हमारा स्लीपिंग पैटर्न है, उस पर बहुत ज़्यादा असर डालता है। लेकिन सबसे अच्छा, सबसे ज़्यादा असर डालता है melatonin. melatonin अगर समय से रिलीज़ नहीं होगा तो फिर बात नहीं बनेगी। इसलिए जब आप रात को सोएं तो कम से कम आधा घंटा पहले, सोने से आधा घंटा पहले एक ऐसा माहौल बनाएं, कोई भी स्क्रीन उस वक्त ऑन नहीं हो, ना टीवी की, ना लैपटॉप, ना मोबाइल की स्क्रीन, उसको सोने से पहले उसको बंद कर दे सारे सिस्टम को। एक सही मूड में सोए और अच्छे अच्छे विचारों के बारे में सोचे, नए विचारों के बारे में सोचें। आपको बड़ी मज़े की बात बताता हूँ कि अगर रात को अगर आप केवल नए विचारों के बारे में सोचेंगे, आप देखेंगे बहुत जल्द नींद आ जाती है। पुराना विचार कोई भी मत आने दें। सौ गड़बड़ियाँ होती हैं दिन में, कई प्रकार की टेंशन्स होती हैं या आने वाले समय को लेकर टेंशन्स होती हैं, दोनों चीज़ों को निकाल दें। इस बात का ख्याल रखेंगे मैं कोई भी चीज़ नहीं सोचूंगा, पुरानी चीज़ सोचूंगा ही नहीं। आप देखेंगे किस तरीके से आपको बड़ी जल्दी नींद आ जाती है। इसके अलावा योगासन और प्राणायाम जो कि बेहद ज़रूरी है। ध्यान से पहले योगासन करें, प्राणायाम करें और उसके बाद ध्यान करें, फिर आप देखिए किस तरीके से ये स्लीपिंग साइकिल जो है बिल्कुल सही होते चले जाते हैं। क्योंकि हेल्दी व्यक्ति वही होता है जिसे प्रॉपर सही नींद आती हो, समय पे उठना और समय पे उसका जागना आ, सोना होता हो। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you very much. और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारा जो वर्क है उसको लाइक अवश्य करें और शेयर करें अपने सोशल मीडिया पे, और नीचे thanks giving का बटन है उसको दबा के आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। हमारे बहुत सारे हम कार्य चलाते रहते हैं, उसमें आप सपोर्ट कर सकते हैं। Thank you very much. आप सबका दिन मंगलमय हो।